हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं CHAIN SIR इस चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं आपके लेके आया हूं आपके जो Great Thinkers and New Beliefs, जो कि आपके हिस्ट्री का जो Chapter 7 है उसका जो कंप्लीट जो एक्सरसाइज का जो सोल्यूशन है विथ एक्सप्लेनेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो मेरे साथ इस पूरे वीडियो में बने रहिए और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए, जो फर्स्ट आपका आता है the Upanishad from the dash part of the Vedas. तो उपनिषद है वो आपके जो last part of the Vedas है, तो यहाँ पर फिलअप में आपका लास्ट हो जाएगा। देन सेकंड आता है Mahavira is believe to be the last of the 24 dash. तो ये आपके क्या थे, Mahavira is believe to be last of the 24 जो जिनास या फिर जो तीर्थंकराज जो थे वो इस रूप में हम उसको जानते हैं। तो सेकंड का फिलअप का आंसर हो गया। Then third, Mahavira said that nirvana could be attain by practising the dash. तो किसके थ्रू जो है हमें निर्वाणा मिल सकता है, तो वो जो है त्राय रत्नास है उनके थ्रू जो है हमें जो है क्या मिल सकता है, निर्वाणा जो है वो प्राप्त हम कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका फोर्थ नंबर आता है the order of bhikkhus and bhikkhunis which the Buddha establish is called dash. तो यहाँ पर आपका फोर्थ का फिलअप का आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा the order of bhikkhus and bhikkhunis which the Buddha establish is called Sangha, उसे हम संघ के रूप में जानते हैं। देन नेक्स्ट आएगा the Dhamek stupa is located in, तो ये जो लोकेटेड है आपका कहाँ पर है, सारनाथ में लोकेटेड है। तो फिफ्थ का जो फिलअप है वो आपका सारनाथ हो जाएगा। देन नेक्स्ट आपका जो आता है differentiate between the following differences, आपको बताने हैं कि इनके बीच निर्वाणा और जो कर्मा है उसके बीच। तो यहाँ पर क्या होगा, निर्वाणा मीन्स होता है freedom from the cycle of life and death, means जो, जो लाइफ और डेथ, जो जन्म और मृत्यु है उससे हम परे हो जाते हैं तो उसे निर्वाणा कहते हैं। और कर्मा मीन्स होता है the belief that what we experience in the present life is the result of our own past, own action in our previous life. मतलब हमारे जो अभी हमारे जो प्रेजेंट में जो चीज़ें हो रही है वो हमारे जो पुराने जो एक्शंस है, प्रीवियस जो लाइफ में हमने जो किया है उसका जो रिजल्ट है हमें इस जन्म में मिल रहा है, वो हमें कर्म कहलाता है। देन सेकंड आता है आपका जो डिफरेंसेस हमें करना है वो है श्वेतांबरा और जो है दिगंबरा जो जैन है उसमें आपको डिफरेंसेस करने हैं। सो आंसर देखिए यहाँ पर Shvetambara Jains they wore white clothes, Digambara Jains they did not wear clothes, they wear sky clads as the word Digambara means. मतलब जो श्वेतांबर जैन है तो व्हाइट क्लॉथेस जो है वो पहनते हैं, बट जो दिगंबरा जो जैन्स है वो कपड़े ही नहीं पहनते हैं और उसे स्काई क्लैड कहा जाता है, जिसका मतलब जो दिगंबरा होता है। Shvetambara Jain is more wide spread this day, means जो श्वेतांबरा जो जैनिज्म को फॉलो करने वाले हैं वो ज़्यादा फैले हुए हैं और Digambara Jainism is not as wide spread as Shvetambara Jainism. मतलब जो जिस तरीके से जो श्वेतांबरा फैला उतना ज़्यादा जो दिगंबरा है आपको देखने को नहीं मिलता है।
देन नेक्स्ट आता है आपका स्तूपा एंड चैत्यास। स्तूपा है और चैत्यास है, दोनों में डिफरेंसेस आपको बताने हैं। तो यहाँ पर आता है स्तूपास क्या होता है, they are dome shaped structures where the relic of the Buddha are preserve. मतलब बुद्धा के जो अवशेष है, उनके जो बोन्स वगैरह उनको यहाँ पर रखा जाता है स्तूपास में। चैत्यास में होता है they are Buddhist shrines और हॉल्स ऑफ वार्शिप, मतलब जहाँ पर जो बुद्धिस्ट जो रहकर वहां पर वार्शिप करते हैं, बुद्धा को ध्यान लगाते हैं, उसे हम चैत्यास कहते हैं। नेक्स्ट आपका फोर्थ नंबर हो जाएगा महायाना एंड थेरवादा बुद्धिज्म। तो यहाँ पर आप जो आंसर में देखिए तो आपका जो महायाना बुद्धिज्म है और जो थेरवादा जो बुद्धिज्म है, उसमें महायाना बुद्धिज्म के जो फॉलोअर्स है, the followers of Mahayana Buddhism made image of the Buddha and worship them. They also started performing rituals. मतलब जो महायाना बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले हैं वो बुद्धा का स्टेचू इमेज बनाते हैं और उसको वर्शिप करते हैं, साथ ही साथ डिफरेंट टाइप के जो रिचुअल्स पूजा पाठ हो गए वो भी करते हैं। बट थेरवादा जो बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले हैं वो क्या करते हैं, followers of the Theravada Buddhism believe that making image of the Buddha and worship them went against the teaching of Buddha. They believe that the nirvana could be achieved only by following the middle path and the four noble truth. मतलब जो थेरवादा बुद्धिज्म के जो फॉलो करने वाले उनका मानना है कि भाई इमेज बनाना, उनका वर्शिप करना, ये कहीं ना कहीं बुद्धा के जो टीचिंग के अगेंस्ट है। और उनका मानना था कि जो निर्वाणा हम किस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, तो जो जो मिडिल पैथ या फिर जो फोर नोबल जो ट्रूथ है उसको फॉलो करके निर्वाणा जो है अचीव किया जा सकता है, ऐसा थेरवादा बुद्धिज्म का मानना है। नेक्स्ट आपका multiple choice question first number, which of the following statement correctly defines the law of karma. इनमें से लॉ ऑफ कर्मा को कौन जो है आ, क्या डिफाइन करते हैं, तो आपको पता होगा कि जो आ, हमारा जो प्रेजेंट लाइफ है वो क्या होता है, जो हमारे जो result of action our past का है, तो डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, जहां पर what we experience in our present life is a result of our action in past lives. Then which of the following places is not associated with the life of Gautam Buddha. तो इनमें से कौन सा जो प्लेस है वो गौतम बुद्धा का जो लाइफ है उससे जुड़ा नहीं है, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, तक्षशिला। लुम्बिनी, सारनाथ और जो कुशीनगर है ये सभी जो है बुद्धा से किसी ना किसी तरह के रिलेटेड है, वो तक्षशिला जो है उससे रिलेटेड नहीं है। देन नेक्स्ट आता है third, which of the following is incorrectly paired. इनमें से कौन सा जो है इनकरेक्टली जो पेयर्ड है, तो यहाँ पर फोर आपको ऑप्शन दिया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो श्वेतांबरा है स्काई क्लैड ये नहीं है, दिगंबरा होता है, है ना। तो यहाँ पर फोर्थ है श्वेतांबरा, स्काई क्लैड ये परफेक्टली मैच नहीं है। Nirvana means freedom from rebirth, ahimsa means non violence और त्रिरत्ना मीन्स जो होता है आपका ज्वेल्स, थ्री ज्वेल्स, तो ये आपके करेक्ट है, फोर्थ ऑप्शन नहीं है। Then consider the following statement about viharas. Vihara से रिलेटेड जो स्टेटमेंट दिए है वो उनमें से आपको पहचानने हैं और ऑप्शन जो दिया है उसमें जो चूज करने हैं। तो यहाँ पर आप जो देख सकते हैं कि जो vihara was a place where bhikkhus and bhikkhunis lived and prayed, ये तो आपका then a vihara place where the relics of Buddha are also preserve. तो ये आपका जो क्या हो जाएगा, ओनली जो ए ऑप्शन है फर्स्ट है वही जो है करेक्ट होगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन देखिए, only the first statement is true. Then next आपका फिफ्थ आता है इन द क्वेश्चन, ये असरेशन और रीजन वाले क्वेश्चन है। जैसा कि आपको पता है दोनों आपको असरेशन और रीजन को आपको डिटेल स्टडी करने हैं, समझने हैं, फिर आपके ऑप्शन चूज करने हैं। Jainism did not spread as quickly as a Buddhism. So reason बताया गया कि Mahavira believed in absolute non violence which may people found hard to follow. तो यहाँ पर जो दोनों चीज बताया गया है कि जो है जितना जैनिज्म फैला वैसा बुद्धिज्म है वो नहीं फैला। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट होगा, दो दोनों ट्रू है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, क्योंकि महावीरा जो उनका कंप्लीट नॉन वायलेंस मतलब एक छोटा सा कीड़ा भी चींटी भी है जो उसके पैर के नीचे किसी का नहीं मरना चाहिए, तो ऐसे जो सिस्टम है फॉलो कर पाना मुश्किल था। देन नेक्स्ट आता है आपका आंसर ब्रीफ वाले क्वेश्चन है। फर्स्ट आता है आपका why did the common people begin to raise their voice against rituals in the seventh century BC. तो आंसर आपका हो जाएगा by the seventh century BC the Vedic religions had lost much of its simplicities. Its focus was now on a variety of expensive rituals. Over time, people started questioning the relevance of rituals and began to raise their voice against them. मतलब क्या हुआ कि भाई सेवन्थ सेंचुरी बीसी के आसपास देखेंगे तो वैदिक जो रिलीजन्स है उसमें की जो सिंप्लिसिटी वो धीरे धीरे खत्म होने लगी थी और एक्सपेंसिव जो रिचुअल्स मतलब पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा खर्च लगते थे, तो इसके कारण से पीपल्स है उस पर क्वेश्चनिंग करने लगे और वो इसके अगेंस्ट अपनी बातों को उठाने लगे। और फिर वो जो क्या होने लगा कि भाई वो जो है नए जो सोच है भक्ति जो संत वगैरह है। देन सेकंड आता है कि when were the Upanishads composed, what are the main questions they address. मतलब उपनिषद है वो कब कंपोज किया गया और उसमें क्या बातें उठाई गई। So the Upanishads are believed to have been composed between the seventh and fourth century BC. मतलब सेवन्थ और फोर्थ सेंचुरी बीसी के आसपास जो उपनिषद है उसको लिखा गया। तो some may have been compose at a much later date, कुछ जो है इसके बाद भी बने। So the Upanishad address philosophical question such as what is this world, who I who am I और what becomes of me after death. मतलब ये वर्ड क्या है, मैं कौन हूँ, है ना, और मेरे बाद मेरी मृत्यु के बाद मेरा क्या होगा। तो ये सब जो क्वेश्चन है वो उपनिषद में उसके बारे में लिखा गया और उसके आंसर भी वहां पर दिए हुए हैं। देन थर्ड आता है आपका explain the Triratna principle preach by Mahavira. में इस महावीरा के द्वारा जो त्रिरत्नाज है वो बताया गया, तो उसके आपको बताने कौन कौन से है। तो Mahavira preach that nirvana could be attain by practicing the Triratnas और three jewels which are right faith, right knowledge and right action. मतलब तीन जो बातें जो है वो महावीरा के द्वारा बताई गई जिससे हमें निर्वाणा जो है वो निर्वाण प्राप्त हो सकता है। जैसे राइट फैथ, हमें सही विश्वास हमारा होना चाहिए, राइट नॉलेज हमें सही जानकारी होनी चाहिए, और राइट एक्शन हमारा जो जो भी हम कर रहे हैं वो क्या होना चाहिए, भी सही होना चाहिए, तभी हमें जो है निर्वाणा जो है प्राप्त हो सकता है। सत्य की राह पर हमेशा चलना चाहिए, ये बताया था उसने। देन नेक्स्ट आता है आपका what were the four sights that change the Buddha's life. वो क्या जो चार चीजें जो हैं बुद्धा ने देखा जिसके कारण से उसका पूरा लाइफ बदल गया। तो आंसर आता है the four sights that change the Buddha's life were those of an old man, एक जो बूढ़ा व्यक्ति देखा उसने, अ सिक मैन, एक बीमार व्यक्ति देखा, a corpse and an ascetic. जो देखे तो ये जो चार जो चीज उसने देखा उससे कहीं ना कहीं उसका लाइफ है वो पूरे तरीके से बदल गया। देन नेक्स्ट आता है आपका fifth number, name four countries in Asia to which Buddhism has spread. चार कंट्रीज के नाम एशिया में बताने हैं जहां पर बुद्धिज्म है वो फैला हुआ है। तो यहाँ पर आता है श्रीलंका, तिब्बत, चाइना, जापान, ये जो है फोर कंट्रीज है जहां पर बुद्धिज्म है वो फैला हुआ है। देन नेक्स्ट आता है आपका डिटेल वाले क्वेश्चन है, उसके सोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। इससे पहले अगर ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल हेल्पफुल है तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आप, ताकि इसी तरह के हेल्पिंग वीडियो आपको यहाँ पर मिलता रहे। चलिए फर्स्ट आता है analyse the factors that led to the growth of different ways of thinking and new beliefs in the later Vedic periods. तो चलिए डिफरेंट जो ways, the following factors were the main reason for the growth of new thinking and beliefs in the later Vedic period. मतलब वो क्या कारण थे जिसके कारण से नई जो सोच, नई जो विश्वास है वो लोगों में आने लगी। तो इलोबरेट एंड एक्सपेंसिव रिचुअल्स, मतलब जो पूजा पाठ जो किया जाता वो बहुत एक्सपेंसिव था, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग, खर्चीला होता था। By the seventh century BC the Vedic religion has lost much of its simplicity, it focus was now in a variety of expensive rituals. मतलब जो नॉर्मल तरीके से जो गॉड को प्राप्त करने के तरीके है वो खत्म हो गया था और रिचुअल्स पूजा पाठ जो है बहुत ज़्यादा खर्चा था। देन रिगिड कास्ट सिस्टम, जो रिजिड जो कास्ट सिस्टम था, the varna system was no longer flexible. A person varna और caste was largely decide by birth and not by occupation. मतलब जो कास्ट सिस्टम है वो फ्लेक्सिबल नहीं रहा। अब जो बर्थ के अकॉर्डिंग जिसमें जो जन्म ले लिया बच्चा उसी का जो है वो वर्ना कास्ट हो जाता था, तो इसके कारण से लोगों की सोच है वो चेंज हुई। Language, the religious texts and hymns were compose in Sanskrit. The common people who only understood and spoke spoke Prakrit had no access to this religious text. मतलब जो लैंग्वेज जो था, जो संस्कृत जो लैंग्वेज है, जो भी रिचुअल्स वगैरह में वो फॉलो किया जाता, बट जो कॉमन जो पीपल्स हैं वो प्राकृत जो लैंग्वेज बोलते थे उसको समझते थे, तो इनके कारण से कहीं ना कहीं उनके बिलीफ्स है, थिंकिंग है वो चेंज होने लगा।
Over time people started questioning the relevance of rituals, और इनके बारे में, ये सब के बारे में जो लोग हैं वो क्वेश्चंस करने लगे कि ऐसा ही क्यों हो रहा है, तो इसको बदलना चाहिए इस तरीके से। देन सेकंड आता है आपका discuss the major principle of Jainism. तो जैनिज्म से रिलेटेड आपको जो प्रिंसिपल, उनके जो सिद्धांत है उसको बताने हैं। तो आंसर देखिए, the principle of Jainism are mainly based on the teaching of Mahavira which are as follows. मतलब जो प्रिंसिपल, जो मेन जो सिद्धांत था जैनिज्म से रिलेटेड, वो महावीरा के टीचिंग से रिलेटेड है। जैसे मैं फर्स्ट पॉइंट यहीं से आप नोट डाउन कर सकते हैं ना, the the principle of Jainism are, यहाँ से आप यहीं से लिख दीजिए, फिर दो थोड़ा बहुत समझिए वो नोट कर देंगे तो आपको मार्क्स जरूर मिलेगा। कभी भी खाली छोड़ के आपको कोई भी क्वेश्चन लेफ्ट छोड़ के नहीं आना है, है ना। Then ahimsa are absolute non violence toward all animals, insect, birds and plants. मतलब अहिंसा किसी भी जो कंप्लीट नॉन वायलेंस कहा गया कि छोटे से छोटा कोई इंसेक्ट्स है, बर्ड्स है, एनिमल्स है, प्लांट्स है, यहाँ तक उनको नुकसान नहीं पहुंचाना है। देन हॉनेस्टी, काइंडनेस, ट्रूथफुलनेस, मतलब हमें हमें ईमानदार होना है, हमें दया की भावना रखनी है, हमेशा सत्य पर बोलना है, सत्य चलना है। नॉट कवेटिंग और desiring things belonging to other, मतलब हमें जो है किसी के दूसरे की वस्तु है, दूसरे की चीज़ों पर हमें आ, हमारे काश मेरे पास भी हो जाए और या फिर वो मेरा हो जाए, इस तरीके से हमें किसी पर लालच या फिर किसी पर द्वेष की भावना नहीं होनी चाहिए। अटेनमेंट ऑफ निर्वाणा और freedom from the cycle of life and death by freeing oneself of karma और डेस्टिनी। मतलब निर्वाणा हमें प्राप्त करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कर्मा हमारी जो डेंसिटी डेस्टिनी है उस पर हमें जीत करना पड़ेगा, है ना, तभी जो है हमें निर्वाणा प्राप्त हो सकता है। उसके लिए हमें जो है राइट पैथ, राइट जो है थ्री जो त्रिरत्न है उसको फॉलो करना पड़ेगा। It is possible to rise above karma by leading a good and discipline life. साथ ही साथ ये सब पॉसिबल हो सकता है कब, जब हम गुड और डिसिप्लिन लाइफ जो जिएंगे तब हम अपने जो कर्मा है उस पर हम जीत प्राप्त कर सकते हैं। Then nirvana could be attain by practising the three ratnas, tri ratnas जिसे हम कहते हैं, थ्री जेल, जिसमें राइट फैथ, राइट नॉलेज और राइट एक्शंस आते हैं। तो ये इतने पॉइंट्स हैं, मैं पहले ही बोलता हूँ, हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि आपको जितना सफिशिएंट लगता है, अपने सब्जेक्ट टीचर जितना आपको परमिट करते हैं कि इतना इनफ हो जाएगा, उतने पॉइंट आप नोट डाउन कीजिए, उतना आप जो है रिमेम्बराइज कीजिए आपके एग्जाम के लिए। ज़्यादा जो है लॉन्ग मैंने दे दी तो पूरा का पूरा नोट करेंगे, पूरा याद करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देन थर्ड आता है आपका, according to the Buddha's teaching what was the noble eightfold path, what would practicing it led to. Means अब बुद्धा के द्वारा जो बताया गया तो उनका जो एट जो नोबल फोल्ड पैथ है वो क्या है उसके बारे में आपको बताने हैं। आंसर देखिए, the Buddha taught that a life of moderation is the way to attain peace and happiness. The noble eight fold path और the middle path he taught about included. मतलब जो आ, उनका बुद्धा का मानना था कि भाई हम जो है अपने लाइफ को किस तरीके से जो सीमित सिंपली तरीके से हम जी सकते हैं वही हमारी शांति और हैप्पीनेस खुशी का राज होता है। सो, इसमें एट जो रा, रास्ते बताए हैं जिसमें राइट अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, राइट हमारी जो है थॉट्स होने चाहिए, साथ ही साथ राइट स्पीच होना चाहिए, राइट एक्शन होना चाहिए, राइट लाइवलीहुड होना चाहिए, राइट एफोर्ट्स होना चाहिए और राइट माइंडफुलनेस और राइट कंटेम्पलेशंस और कंसंट्रेशन होना चाहिए। मतलब हमारी जो सोच है वो सही होनी चाहिए, हमारी जो विश्वास है हम सही समझें, हमारी जो बोल हम बोल रहे हैं वो हमेशा सत्य बोले हम, हमारा जो हम कर्म कर रहे हैं, जो भी एक्शंस हम कर रहे हैं वो सही होना चाहिए, सत्य होना चाहिए। राइट लाइवलीहुड, हमारा जो जीवन है वो सही तरीके से हम जो काम कर रहे हैं वो सही काम हो, गलत काम हम ना करें। देन राइट एफोर्ट्स, हमारा प्रयास भी सही होना चाहिए। राइट माइंडफुलनेस, हमारी जो सोच है, हमारी जो थिंकिंग है, हम जो कर रहे हैं किसी दूसरे के बारे में सोच रहे हैं, हमारा जो ध्यान हम लगा रहे हैं वो भी सही तरीके से होना चाहिए। Then the Buddha said that the people who follow this middle path would find peace and achieve nirvana. और बुद्धा का कहना था भाई कि अगर ये सभी जो मिडिल फोल्ड पैथ है उसको हम फॉलो करेंगे तो इन सबसे हमें जो है निर्वाण है, हमारे जो जन्म मृत्यु का जो बंधन है उससे हमें छुट्टी मिल सकती है, हमें छुटकारा मिल सकता है। देन नेक्स्ट आता है आपका फोर्थ नंबर का, what are the similarities and differences between the teaching of Upanishad, Jainism and the Buddhism. Means जो अब तीनों के डिफरेंसेस और सिमिलरिटीज बताने हैं तो आंसर थोड़ा और लॉन्ग होगा, ठीक है। यहाँ पर सिमिलरिटीज देखिए तो उपनिषद, जैनिज्म और बुद्धिज्म तीनों का विश्वास था कि belief in the law of karma, मतलब जो कर्म हम करते हैं उसका जो इम्पैक्ट है वो the concept that what we experience in our present life is a result of our past action. मतलब तीनों का मानना था भाई कि जो हम जो अभी जो फील कर रहे हैं, हम जो हमारे साथ जो हो रहा है वो कहीं ना कहीं हमने पिछले जन्म में जो किया है उसका रिजल्ट हमें यहाँ पर भोगने को मिल रहा है। देन डिफरेंसेस देखिए तो उपनिषद, जैनिज्म और बुद्धिज्म में क्या है, तो believe that all living beings have a soul, the atman which survives even after the body dies. मतलब जो उपनिषद में कहा गया कि भाई सभी के जो भी लिविंग बींग्स है उनमें एक आत्मा होता है और वो मृत्यु के बाद भी जीवित रहता है। और जैनिज्म है उसका मानना था वो सोल पर विश्वास, आत्मा पर विश्वास नहीं करते थे, बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले हैं वो भी विश्वास नहीं करते थे। और सेकंड पॉइंट इसमें आप लिख सकते हैं अगर चाहें तो, the concept of moksha emphasis on bhakti to reach God. मतलब जो मोक्ष हमें प्राप्त करना है, हमें जो अपना जो ये जो निर्वाणा या फिर ये जो सर्कल है उससे मुक्ति चाहिए तो उसके लिए हमें भक्ति करना पड़ेगा, गॉड के पास जाने के लिए हमें भक्ति करना पड़ेगा।
जैनिज्म का क्या मानना था, emphasis on the practice of Triratna for attainment of nirvana और freedom from the cycle of life and death. Triratnas के बारे में बताया था कि भाई जो हमारा जो राइट जो पैथ होना चाहिए, राइट एक्शन होना चाहिए, राइट थिंकिंग, तो ये जो त्रिरत्नास है उनके बारे में बताया था। एम्फेसिस ऑन फॉलोइंग जो बुद्धिज्म है उसमें कहा गया था भाई कि जो नोबेल एट फोल्ड पैथ या फिर जो मिडिल पैथ है उसको हम फॉलो करके निर्वाणा हमें प्राप्त हो सकता है। तो इस तरीके से सिमिलरिटीज और हमने डिफरेंसेस उपनिषद, जैनिज्म और बुद्धिज्म में हमने देखा। देन नेक्स्ट आता है आपका फिफ्थ नंबर का, what were the requirement to join the Sangha, how did the Sangha help in the spread of Buddhism and Jainism. तो क्या रिक्वायरमेंट होता है संघा को ज्वाइन करने के लिए और कैसे जो है संघा जो हेल्प करता है किया बुद्धिज्म और जैनिज्म को बढ़ाने में। तो आंसर आपका आ जाएगा the Sangha was an order of monks and nuns who travels around the country spreading the teaching of Buddha और महावीरा। मतलब ये संघा क्या है तो मोंक्स और जो नन है, मतलब साधु संत जो थे, जो महिलाएं थी और पुरुष थे, तो उन वो जो है बुद्धा को या फिर महावीर को टीचिंग को पूरे कंट्री में फैल फैल के फैलाए। The monks and the nun had to undergo spiritual training to attain enlightenment. मतलब उनको संघा के जो सदस्य बने, मोंक नन बने, तो उनके लिए स्पिरिचुअल जो ट्रेनिंग जो होता था। They also had a follow some basic rules laid down by the Sangha. और कुछ जो रूल्स बने थे उनको भी फॉलो करना पड़ता है। उन रूल्स में था कि भाई they had to lead a life of a poverty, उनको जो है पॉवर्टी में अपना लाइफ बिताना पड़ता है। सिंप्लिसिटी और चेस्टिटी, मतलब जो उनको सिंपल लाइफ और जो एक कठोर जो लाइफ है वो जीना पड़ता था। टू ज्वाइन द संघा, संघा में ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले उनको परमिशन अपने पेरेंट्स का, अगर वो ये and in the case of married women, married है तो उनको हस्बैंड से अपना परमिशन लेना पड़ेगा। This voluntary chosen life of hardship commanded respect from the ordinary people. और ये क्या था कि भाई इस तरीके से आप अपना जो आप लाइफ चुनते हैं ना, अपने पूरे जो परिवार है, रिश्ते नाते हैं, भौतिक सुख सुविधाएं, उनको त्याग करते हैं, तो कहीं ना कहीं ऑर्डिनरी पीपल्स हैं वो आपको रेस्पेक्ट देते हैं। It was mainly through the efforts of the Sangha that Buddhism spread across India and to Sri Lanka and South East Asia. मतलब इन्हीं जो संघा के जो प्रयास से ही जो बुद्धिज्म है वो कहीं ना कहीं श्रीलंका में, साउथ ईस्ट एशियन जो कंट्रीज जिसमें जापान, चाइना है, मलेशिया, यहाँ तक फैल गया था। तो ये डिटेल के आंसर हुए। नेक्स्ट आता है केस बेस्ड क्वेश्चन। एक जो पैसेज दिया हुआ है जहाँ पर आपका अंगुलीमाला का जो एक स्टेली या क्या है, एक स्टोरी है जहाँ पर अंगुलीमाला जो है क्या था, एक हाईवे रॉबर था, रॉबर था, तो वो जो है नेकलेस उसके जो गुरु उनसे मंगाए थे वन थाउजेंड पीपल्स का किल करके उनको चाहिए था। तो वो एक दिन अपने जो वन थाउजेंड जो विक्टिम्स है उनका इंतजार करते थे। वहीं पर जो बुद्धा है वो चलते हुए जाते हैं। अंगुलीमाला जंप करते हैं उनके सामने डेगर से, बट बुद्धा जो है क्लैमली शांत होकर उसी तरीके से वो चलते रहते हैं। हाउएवर जो फास्ट अंगुलीमाला जितना भी तेजी से वो रन करते हैं वो बुद्धा को पकड़ नहीं पाते और वो आराम से चलते रहते हैं, है ना। तो गुस्से से अब थक हार कर जो अंगुलीमाला बोलते हैं कि स्टॉप रनिंग, बुद्धा को कहते हैं कि आप रन करना दौड़ना रुकिए, क्योंकि वो दौड़ रहे थे। बट बुद्धा जो रिप्लाई करते हैं कि I have already stop it you that has to stop now. मतलब वो कहता है कि मैं तो हमें रुका हूँ, ऑलरेडी मैं रुका हुआ हूँ, रुकने की जरूरत तुम्हें है, क्यों? तो Angulimala ask the Buddha what he meant by that. मतलब अंगुलीमाला कहते हैं कि इसका मतलब क्या, आप क्या कहना चाह रहे हो? तो बुद्धा रिप्लाई करते हैं कि I have stop harming living beings, मैंने जो है किसी भी जो लिविंग बींग्स है उनको नुकसान पहुंचाना छोड़ दिया है, वो तुम हो जो दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे हो, उनको मार रहे हो। तो इस तरीके से ये जो अंगुलीमाला का जो क्या था स्टोरी है, जिसमें लास्ट में आता है कि overcome with shame Angulimala renounces his violent ways and become a Buddhist monk. और लास्ट में वो अपने आप को घृणा महसूस करते हैं और वो अपनी जो हिंसा है, वायलेंस है, उसको छोड़ता है और बुद्धिस्ट मॉन्क बन जाता है। तो इस स्टोरी से रिलेटेड क्वेश्चन आपका आता है कि why was Angulimala waiting for his 1000 victims. तो 1000 जो विक्टिम्स है उसका वेट कर रहे थे, क्यों? कि जो Angulimala waiting for his thousands victim because his guru asked him to make a necklace with the thumb of 1000 peoples he had killed. मतलब जो उनको नेकलेस बना दो उनके थंब से, तो ये जो है इस कारण से वो 1000 जो विक्टिम्स है उसका वो इंतजार कर रहे थे। Then how did the Buddha react when Angulimala jumped on him with his dagger. तो डैगर से जब उसके साथ जंप करते हैं तो उसका the Buddha walk on calmly, फिर भी जो बुद्धा है वो कैमली शांत से वो आराम से चलते रहते हैं। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर आता है what was the Buddha trying to teach Angulimala. तो आंसर आप देखिए, the Buddha taught Angulimala to recognise the negative emotions that motivated his violence actions and to practice non violence. मतलब बुद्धा उसको सिखाते हैं, बताते हैं कि भाई उसमें जो निगेटिव एक्शन, जो गुस्सा भरा हुआ है, लोगों के प्रति जो वायलेंस का जो भाव, जो हिंसा का भाव भरा है, उसको हटाकर नॉन वायलेंस हो और सत्य के मार्ग पर चलें। तो इस तरीके से बुद्धा उनको टीच करते हैं। तो इस तरीके से इस चैप्टर से रिलेटेड आपके जितने भी क्वेश्चन थे उसके सॉल्यूशंस मेरे द्वारा प्रोवाइड कर दिए गए। होपफुली आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आपको कुछ डाउट्स है, कुछ प्रॉब्लम है तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि इसी तरीके से हेल्पिंग वीडियो आपको यहाँ से मिलता रहे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। So okay, thank you.